हम रोज आपको भगवान भूले नाद के कई मंदिरों से जुड़े रहसे के बारे में चानकारी देते हैं, जहां आज हम शिवजी के एक और रहसे मैं मंदर के बारे में आपको बताने वाले हैं, जहां ये माना गया है किस मंदर का निर्मान भूतों के द्वारा किया गया था रह गए ना है रान लेकिन ये सच है हम आज आपको बताने वाले हैं ककन मठ मंदिर के अनोखे रहसे के बारे में तो चलिए इस रहसे को जाननी के लिए इस वीडियो को एंड तक देखे साथ ही धर्म से जुड़ी डेली अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे हर भगवान के भक्त कई प्रकार की होते हैं लेकिन शिवजी के भक्त देवी देवताओ के साथ भूत प्रेत भी है जी हाँ भगवान शिवगो भूतो द्वारा भी पूझा गया है वहीं माना ये भी जाता है कि इस मंदर को ग्यारवी शताबदी में राजा कीर्ती राज के शाशनकाल में बनाया गया था ये मंदर पूरा तो नहीं बन पाया लेकिन आज भी ये मंदर काफी अनोखा माना गया है बता दें कि ये अनोखा मंदर इस्तित है मध्य प्रदेश के सिहोनिया गाउ में जिसको पहले सिपर्णय नाम से भी जाना गया है यह मंदर भगवान भूतनात यानि कि भगवान भोलेनात को समर्पित है वहीं अगर अब इस मंदर पर नजर डालें तो ये मंदर काफी हद तक ध्वस्त हो गया लेकिन मंदर के पुराने अफशेशों को देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये मंदर अपने समय में बेहद ही भव्य मंदर रहा होगा जिससे इस मंदर के मानिता के बारे में जानकारी मिलती है क्योंकि ये मंदर इस पूरे राज्य में ही नहीं बलकि इस मंदर को पूरे देश में इसी वजह से जाना जाता है वहीं आज इस मंदिर में कुछ खास नहीं बचा देखने के लिए लेकिन फिर भी हर राज्ये से यहां सैक्रो भक्त दर्शन के लिए आते है धर्म से जुड़ी डेली अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें